हे गाईस नमस्कार दोस्तों मैं द्यवा राच पूत मेरे व्यूटिब चैनल द्यवा मुजिक में आप सभी का स्वागत करता हूँ इस ट्यूटियल वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ बेला चाओ सॉंग यह बहुत ही फेमस सॉंग है और इस सॉंग को अच्छे से सीखने के लिए मेरे ट्यूटियल वीडियो के साथ शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिए और दोस्तो मेरे इस वीडियो पे लाइक, शियर, कमेंट और मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को और पे जरूर सेलेक्ट कर दिना चलिए अब हम बेला चाव सॉंग को सीखना स्टार गरते हैं दोस्तो बेला चाव सॉंग के स्टारिंग में एक म्यूजिक प्ले होता है जिसे हम कहते हैं स्टारिंग म्यूजिक अब वो starting music कैसे play होता है पहले मैं आपको play करके बता देता हूँ उसके बाद हम Bella Chow Song के starting music को keyboard पर play करना सीखेंगे ठीक है ध्यान से देखिएगा ठीक है तो यही है वो starting music जो हमें Bella Chow Song के पहले play करना सीखना है अब इस music को सीखने के लिए सबसे पहले आपको keyboard पर लगा लेना है brass का voice brass के आज लगाने के बाद हम इस music की पहली line A note से play करना सीखते हैं single finger से देखिए सबसे पहले right अब इसके बाद D note से ठीक है अब इसके बाद फिर से A note से आगे की line अब इसके आगे B note से ठीक है फिर से देखिए सबसे पहले A note से अब इसके बाद D note से right अब वापिस से A note से अब इसके आगे B note से अब इसके बाद हमें A minor chord play करना देखिए फिर E major chord ये P major chord का first inversion है ठीक है फिर से देखिए A minor chord फिर P major chord का first inversion है फिर वापिस से A minor chord ठीक है तो अब इसका sound देखिए कैसा आगा इस तरह से आगे ए बता देता हूं सभी finger से और हो सके तो आप भी मेरे साथ play करने का track किजएगा चलिए start करते हैं तो ये इस तरह से play होगा Bella Chow song का starting music अब हम इस music के बाद Bella Chow song को play करना सीखते हैं और वो भी हम brass की voice में play करना सीखेंगे brass में काफी अच्छा लगता है ठीक है अब Bella Chow song की सबसे पहली line हम A note से play करना सीखते हैं single finger से देखिए अब इसके आगे E note से ठीक है फिर से देखिए सबसे पहले A note से अब इसके आगे के line E note से ठीक है अब इसके आगे के line वापिस से E note से देखिए अब इसके आगे के line हम D note से play करना सीखते हैं देखिए अब इसके आगे के line E note से देखिए ठीक है फिर से देखिए ये line पे थोड़ी से tough है अब इसके बाद यही सारी line जो हमने play करना सीखिए न यही सभी line यहाँ पे repeat होती ही ठीक है अब देखिए मैं आपको एक बाद सारी fingers से ये सभी line प्ले करना सीखा देता हूं देखिए सबसे पहले E note से first line अब इसके बाद E note से second line अब इसके आगे के third line वो भी E note से अब इसके आगे के fourth line D note से देखिए अब इसके आगे के fifth line E note से ठीक है फिर से देखिए इस पाचवी line को E note से तो अब यहाँ पर हमने इस song के starting music को और इस song की line को प्ले करना सीख लिया है अब ही मैं आपको एक बार यह पूरी line एक साथ slow motion प्ले करके बता देता हूं कि आपको किस तरह से प्ले करना है देखिए प्ले से देखिए किस अदाए फेट से देखिए कर देखिए अब इसके बाद जो हमने म्यूजिक प्ले करना सीखा था ना इस्टारिंग में इस्टारिंग म्यूजिक वो यहां पर फिर से रिपीट हो जाता देखिए यह तो मैं आपको सिखा ही चुका हूँ लेकिन एक और बार मैं आपको बता देता हूँ अच्छे थे स्लो मोशन में देखिए सबसे पहले फिर डी नोट से अब वापिस है ए नोट से अब इसके आगे बी नोट से यहां पर ए माइनर कॉड फिर ए मेजर कॉड का फर्स्ट इन्वर्जन आप चाहें तो ए मेजर कॉड भी प्ले कर सकते हैं देखिए अब दोस्तो आज कर यह चुचुरेंड वीडियो आपको कैसा लगा यह इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईए अब मैं आप से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में वीडियो में आप से मिलता हॉँ आपको कैसे हूँ ओités कर दोस्तों का झालरी वी झाल झाल